नमस्कार दोस्तों, post office new interest rates को लेकर आपने बहुत सारे वीडियो यूट्यूब में देखा होगा जिसमें यह बताया जा रहा है पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें घटेंगी या फिर बढ़ जाएंगी। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की जो नई ब्याज दरें होती है वह तीन तीन महीने में संशोधित होता है और तीन तीन महीने में एक नया नोटिफिकेशन गवर्नमेंट के द्वारा जारी किया जाता है और जिसमें यह बताया जाता है कि पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें उस सेशन के लिए क्या रहने वाली है। तो चलिए, मेरे पास नया नोटिफिकेशन भी आ चुका है, हम जानते हैं post office new interest rates के बारे में। अब january 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरें क्या रहने वाली है।
तो ये रहा न्यू इंटरेस्ट का नया नोटिफिकेशन जो लागू रहेगा 1 january 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक। हम बारी-बारी से सभी स्कीम्स के पुराने ब्याज दर के साथ-साथ उन सभी स्कीम्स में बदलाव हुए न्यू इंटरेस्ट रेट्स के बारे में भी जानेंगे। दोस्तों, यदि आपका अकाउंट बैंक में है तो कुछ ज़रूरी बातें आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। कुछ ऐसे स्कीम्स के बारे में बात करेंगे जो पोस्ट ऑफिस के साथ-साथ कुछ नेशनलाइज बैंकों में भी उपलब्ध होती है और उनके इंटरेस्ट भी सेम होते हैं। तो यदि आप बैंक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हम बैंक में भी उन स्कीम्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट ऑफिस की सेविंग डिपॉजिट की, जिसमें पहले 4% का ब्याज मिलता था जो पुराना ब्याज दर है, और अभी भी आपको 1 january 2024 से 31 मार्च 2024 तक 4% का ही ब्याज मिलेगा। एक साल की फिक्स डिपॉजिट की बात करें तो पहले 6.9% था, 1 january 2024 से 31 मार्च 2024 तक 6.9% ही रखा गया है, कोई भी बदलाव नहीं हुए हैं। दो साल के फिक्स डिपॉजिट में पहले 7% था, अभी भी आपको 7% ही आगे इंटरेस्ट रखा गया है। यहाँ पर 3 साल की फिक्स डिपॉजिट के इंटरेस्ट रेट्स में बदलाव किए गए हैं। पहले 7% था, अब आपको 1 january 2024 से 31 मार्च 2024 तक जनरल और सीनियर सिटीजन सभी को 3 साल की एफडी करने पर 7.1% का इंटरेस्ट मिलेगा। पोस्ट ऑफिस की 5 साल की फिक्स डिपॉजिट का इंटरेस्ट रेट सेम ही रखा गया है, 7.5% पहले भी था, अभी भी आपको 7.5% का ही इंटरेस्ट मिलेगा। पोस्ट ऑफिस की 5 साल की रेकरिंग डिपॉजिट यानी आरडी में पहले 6.7% का इंटरेस्ट था, अभी भी आपको 6.7% का ही इंटरेस्ट मिलेगा 1 january 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में यदि आपने इन्वेस्ट किया है तो पहले 8.2% था, अभी भी आपको 8.2% का इंटरेस्ट मिलेगा, कोई भी बदलाव नहीं किए गए हैं। पोस्ट ऑफिस की 5 साल की एमआईएस यानी मंथली इनकम स्कीम, जिसमें आपको हर महीने इंटरेस्ट मिलते रहते हैं, पहले 7.4% का इंटरेस्ट मिलता था, अभी नया ब्याज दर भी वही रखा गया है, कोई भी बदलाव नहीं हुए हैं। 1 january 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक 7.4% का इंटरेस्ट मिलेगा। अब बात करते हैं पोस्ट ऑफिस की 5 साल की नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट की, जिसमें पहले 7.7% का इंटरेस्ट मिलता था, अब भी आपको 7.7% का इंटरेस्ट मिल रहा है 1 january 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक। पोस्ट ऑफिस के नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में
आपको इनकम टैक्स में रिबेट भी मिलती है। पोस्ट ऑफिस की पीपीएफ की बात करें यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड स्कीम की, तो इसमें 7.1% का इंटरेस्ट पहले था, अभी भी आपको 7.1% का इंटरेस्ट मिल रहा है।
दोस्तों यह मेरा ओपिनियन है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड स्कीम के इंटरेस्ट रेट्स में कुछ चेंजेस करके कुछ वृद्धि करनी चाहिए थी। आपका विचार क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएंगे। हम बात करते हैं किसान विकास पत्र स्कीम की, जिसमें पहले साढ़े सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलता था, अभी भी आपको साढ़े सात परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। अभी भी 115 महीने में ही आपका रुपया डबल हो जाएगा। हम बात करें सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम की, इस स्कीम में वृद्धि कर दिए गए हैं। पहले आठ परसेंट का इंटरेस्ट मिलता था, अब आपको 1 जनवरी 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक जो भी अकाउंट ओपन होंगे उस स्कीम में 8.2% का इंटरेस्ट मिलेगा।
दोस्तों कुछ ऐसे स्कीम्स हैं जैसे किसान विकास पत्र, Mahila Samman saving certificate, senior citizen saving scheme और सुकन्या समृद्धि अकाउंट। ये चारों स्कीम आपको नेशनलाइज बैंकों में भी मिल जाएंगे। तो यदि आपका अकाउंट किसी नेशनलाइज बैंक में है तो आप इन सभी स्कीम्स में बैंक में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसमें कोई भी परेशानी नहीं है, वहाँ भी आपको सेम ही इंटरेस्ट मिलेगा।
I think दोस्तों आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.